हलो दोस्तों केसे हो आज मैं आप सबसे नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में बात करने वाला हूँ नेटवर्क मार्केटिंग में कैसे अपनी जगह बनाए और कैसे अपना नाम बनाए आज मैं इस वीडियो में साथ इसे टिप्स बताने वाला हूँ जो आप लोगों को network marketing में success होने में help करेगी तो आप लोगों से मेरी request लास्ट तक इस वीडियो को देखते रहे और हर एक tips को अच्छे से समझे दोस्तो आपने एक word तो सुना होगा follow the system network business में काम करने का एक system होता है जैसे आप कोई भी काम करते हैं किसी भी field में काम करते हैं तो वहाँ पर कोई नो कोई काम करने का एक system होता है इसी तरीके से network business में भी सफलता प्राप्त करने के लिए एक system होता है अगर आप network marketing में business में सफलता हासिल करने चाहते हैं तो आप लोग ये 7 tips को जरूर अपना है पहला आता है दोस्तो positive thinking network marketing हो या फिर कोई भी business हो सबसे पहले आपको अपनी सोच को positive बनाना होगा क्योंकि एक negative thinking के साथ आप कभी कोई भी बड़ा काम नहीं कर सकते में सफल होना है तो अगर आपको अपने आप पर या उस company पर जहां आप काम करते हैं उन पर भरोसा नहीं होगा तो आप किसी और को उस confidence के साथ नहीं बता पाएंगे इससे अगर कोई network marketing में आपके साथ जुडने वाला होगा तो भी नहीं जुड़ पाएगा क्योंकि आप में वो confidence नहीं है जिससे आप सामने वाला को अपने आप पर भरोसा करा सको इसलिए आप लोगों को हमेसा positive thinking के साथ काम करना चाहिए सेकंड तरीका आता है make a list network business लोगों का business है जहां कोई एक इंसान नहीं जो सब कर लेगा और सब समाल लेगा business का मतलब ही होता है एक team management और जब एक team अच्छी होती है तभी आप बड़ा business और growth कर पाएंगे यहाँ बात आती है किन लोगों की list बनाए तो मैं आप लोगों को बता दू उन लोगों की list बनाई जाए जिन लोगों पर आपको भरोसा है जैसे family member, friends, colleagues और इसे कई सारे लोग जैसे आपके पास एक list तियार हो जाती है उसके बाद आता है third तरीका show the plan अब आपने जिन लोगों की list बनाई है उन लोगों को invite कीजिए और अपना business plan समझाईए अगर आप खुद से नहीं समझा सकते तो कुछ लोगों की team बनाईए और plan मिल कर समझाईए अब plan समझाने की भी तीन तरीके होते है पहला जो तरीका होता है वो होता है one to one यानि आप जिस व्यक्ति को समझाना चाते है उससे खुद मिलकर उसे समझाए सेकंड आता है group meeting यहाँ पर आपको जिसको समझाना है उन लोगों का एक group बना दे और फिर उस group में समझाए थर्ड आता है यहाँ पर event meeting अपने guest को किसी भी बड़े event में ले जाए वहाँ उन लोगों को कई सारी चीजे देखने और समझने को मिलती है साथी में उनके अंदर एक विजवास बनता है और वो लोग बहुत जल्दी convince हो जाते हैं और आपकी business deal को join कर लेते हैं इसके बाद fourth आता है follow up इसका मतलब होता है उन लोगों से दोबारा बात करना जिन लोगों को आपने अपने event में invite किया था क्योंकि जिन लोगों से आप मिले थे जिन लोगों को आपने अपना plan बताया था वो लोग घर जाकर उस पर सोचते हैं उनके अंदर भी कई सारे doubt आते हैं जरूर नहीं कि हर डाउट positive हो कुछ positive होते हैं तो कुछ negative भी होते हैं जैसे join करे या नहीं इसमें कुछ नुकसान तो नहीं हो जाएगा तो इसलिए हमें follow up लेनी चाहिए और उनके doubts को clear करना चाहिए और हाँ दोस्तो एक बात जरूर याद रखे follow up event के 24-48 घंटों के बात कर लें फिफ्त हाता है दोस्तो startup जब आपके client join करे तब उसे startup करवाईए उसे एक बार फिर plan समझाईए benefit बताईए अपने business के कई बार ऐसा होता है कि हमने किसी को plan बता दिया उसको business अच्छे से समझाया follow up भी किया और उस इनसान ने join भी कर लिया फिर हम सोचते हैं कि उसी इनसान को सब समझ में आ गया होगा लेकिन ऐसा नहीं होता है उसको एक बार फिर से समझाईए और उसी इनसान को किसी दुसरे को plan कैसे समझायेगा ये भी बताईए और उसे खुद practice करने को बोलिये तभी उसके साथ आगे कोई बना रहेगा क्योंकि business में एक ही leader के कई सारे clients होते हैं और हर किसी client को समझाना इतना आसान नहीं हो पाता है किसी के लिए बहुत hard होता है किसी के लिए बहुत easy होता है तो वहाँ पर हमे confidence का होना बहुत जरूरी है इसलिए plan को एक बार में अच्छे से समझ ले और उसे कई बार practice करें इसका मतलब होता है सभी product का use करना कुछ लोग होते हैं जो अपनी company का product use नहीं करते जब आप खुद ही अपनी company का product use नहीं करोगे और आपका business ऐसे में end हो जाएगा इसलिए अगर आपको network marketing business में success होना है तो आपको 100% product user बनाना पड़ेगा और आपकी team भी यही काम करेगी आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं 7th point की जो है attend all meetings and seminar आपकी company में जितने भी meeting, seminar, training, workshop होते हैं उन सबको आपको attend करने चाहिए क्योंकि यह business सिखने का एक तरीका होता है अगर आप सिखने के लिए के तयार नहीं होंगे अगर आप अपने comfort zone को तोड़ने के लिए ready नहीं हो meeting में जाने के लिए अगर आप तयार नहीं हो तो यह business आपको कुछ नहीं दे सकता और अपने friends के साथ share जरूर करें और इस वीडियो को like भी करें इसी तरह marketing से related information पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर ले और bell icon भी दबाए ताकि आपको मिलती रहे आने वाले हर वीडियो की latest update thank you so much दोस्तों फिर मिलेंगे अगली latest update में